तो साफधान इंडिया समाज के लिए बेहर शर्मनाद बिन है अपनी बीवी की हत्या करन अगरबाल को आज कोट ने रिहा कर दिया कर दिया तरन अगरबाल जैसे हत्यारे कोट दौरा बेल ग्रंड की गई है क्या हमारे समाज की ओरतें ज्यादा दिन तक सुरक्षित रहे पाएंगी। नमस्कार, मैं हू गुर्मेट चौधरी। साफधान इंडिया फाइट बैक नाओ के स्पेशल एपिसोड में मैं आप सब का सौगत करता हूँ। लोगों में इतना गुस्टा, मीडिया में इतनी हल चल आकर क्यों ना हूँ। इस आदमी पे कोई मामली इल्जाम नहीं लगा था। इल्जाम लगा था अपनी बीवी की हत्या करने का। और कोट ने ऐसे आदमी की जमानत मनसूर करनी था। भारत में औरतों की सुरक्षा के लिए, उनकी साहिता के लिए कहीं कानून बनाए गए। लेकिन फिर भी औरतों के खिलाफ अत्याचार दिन बढ़ते ही जा रहे है। नैशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्योरो के अनुसार 2012 में भारत में औरतों के खिलाफ अत्याचार की 2,44,270 कंप्लेन रजिस्टर किये गए। और ये संक्या दिन बदिन पढ़ते ही जा रहे हैं। आज जो हम आपको घटना दिखाने जा रहे हैं, वहाँ भी एक विक्टम एक औरत थी। और इल्जाम लगा था पती पर। पर सवाल ये उठता है कि कोटने जिसे बेल दे दी थी, क्या वो सचमे निर्दोष था या फिर उसने किसी तरह हमारे कानून का, हमारे समविदान का फैदा उठा कर अपने आपको कतोर सजा से बचा लिया था। या फिर मामला कुछ और था, जिसकी भनक दुन्या को नहीं पड़ी थी। या गमेन करन से? क्या हुआ? घर नहीं जाना क्या? क्या करे रेनुका, काम इतना ज्यादा है बातरून तक जाने को पाइए अच्छा पाइए बातरून काइए वगे रेनुका पाइए क्या करे रुणा, यू अच्छा इस बार अनी वस्वी पे मेरे हस्बन ने इतना एक्सपेंसिव नेकलेस गिफ किया है मेरे हस्बन, वह मुझे नेकलेस ही ना चाहते थे अच्छा पाइए यू अच्छा नेकलेस याँ मैंए उन्से कहा अफ्यों कि वांग्नります विछ विए अच्छा जुतिल कि बुरे सम्छा पर ? तंड मैं वहाइd Уहीं कोई वच्छी आपवा बार्न ब्ला यू कार्ट! जिए वाह। पिया धरेती दिकाए डिकाए दे रहा हम करनी है! वे रहे हम करनी? अग्सकोई अब ता दिस कर से के एवागछ, भाई, जान आपत स्याननोकी.. जो अरो आज तुम्हारी अनिवरसरी है तो निकलो पो को सेर शर अरुना मायके गई है तो मैंने सोचा कि मैं घर जा के क्या करूंगा ना तब तक थोड़ा कामी करें दूद बलकुल गलत बात है तुम्हारी दूसरी अनिवरसरी अज और तुम हभी से सरे, क्या करी आर हां हां वो अरुना के ड़ अबिनाजी का फोन अपना था मेरे पर से, पूछ रहे थे तुमारे बारे में पूछ रहे थे? अरे योड जुमारे जुमारे बारे में सब अच्छी बाते बाते बताई हैं हां का थे? कुछ काम निकलाया था ओफिसमें, रुखना पड़ा कम से कम आज के दिन तो तुम जल्दी आ सकते थे तुम जानते थे कि मेरे फ्रेंड्स आ जा रहे है ते वो वेटिंग फॉर यू काम कुछ ऐसा था नहीं टाल सकता था मैं जिस काम की बात तुम कर रहे हो ना काम मेरे पापा ने तुम्हें दिलवाँ और अभी इसी काम की जोज रोज वही ना टक rapid तुम्हें एक बात लात रखना तुम्हारे पापा ने मेरे नाम के सफ सिपारिश की ती सिपारिश ऑज में जिस मकाम पर खड़ा हू औपनी महनत की वजहसे हो मेर मेरा क्या, मेरा क्या, सब कुछ तुम्हारा, मेरा क्या कि तीन साल टुई मेरी मेरे फ्रेंज के साफ ने बार बार तुम्हारे बार में पूछ ने कम से कब आज के दिन आज के दिन तो जल्दी आ जाते ना तुम You know what? I know I know कि तुम जान बुछ कर हमेशा सब के सामने मेरी बेजदी करना चाते, मुझे नीचा दिखाना चाते, हमेशा तुम चुम क्यों हो, बोलो कुछ कुछ हो ना, मेरे फ्रेंज के सामने मुझे नीचा दिखाके बोलो ना मैं पापस में फ़र चारी हूं मम्मी पापा की पास तंग आ गई हूं मैं गई से तुबारत कभी मुझे अपनी शकल मत लिखा हुआ है करन तुम हंडिट परसंट शूर हो इस के मारे में यह यह डाइवार्स के कैसे बड़े ही कॉंप्लिकेट होते हैं आच से नौ मैने भी लग सकते हैं शायद उस्ते जारा हूं हंडिट परसंट शूर हो यह डिवर्स मुझे चाहिए आप फॉर्मलिटीज शुरू करती चाहिए जब अनबन होती है तो इस体 म्यां वज़ए यह औन्दोनों की सोच नहीं मिलती या रिष्टे में करवार्ड बढ़ जाती है या उन दोनों की बीच मैं ऐसा कोई राज होता है जो दोनों को अलग कर देता है पती-पत्नी की जब खामुश्या बढ़ जाती है तो वो चीज़े सुलजने की वज़ाए उलजने लगती है, वज़ा चाहे जो भी हो, जब मदबेश सुल्चाने की इच्छा खतम हो जाए, तो रिष्टा भी वहीं पर खतम हो जाता है, करन भी ये रिष्टा खतम करना चाहता था मिष्टा करवाल, आपकी वाइप आपसे तलाक नहीं लेना चाहता है, उनका मानना है, ठंदे दिमाग से बैठ कर इस केश को निटाए जा सकते है, और मैं भी फैसला होने से पहले आपको टाइम देना चाहूँ, अकसा देखा गया है, कि तलाक की जरोती नहीं हड़ती है, ऐस से फैसले खुद ही निबढ़ जाता है, नहीं जाच से, मेरा इरादा नहीं बते है, यह तलाक मुझे चाहिए, अच्छी के, जैसे आपकी बढ़ जाता है, इस केश के हरें, नेट पिक से शुरूर की जाता है, आठेषे ढ़िए, आपके लिए, इस के शुरूर के लिए, गया कि जाते है, जाते है, जाते है, जाते है, चेक डेपासिट कर दिया है, रे राजू, बच्छी अबीनचे का फोना है था, आसर मुझे पता है, तो उनका फोन तो आया था, लेकिन सब क्या आवास मुझे नहीं पोचा हुचा वे रिनुका वो वो बैलन्ची का ख्या लखना yes sir take care guys, we'll miss you we'll miss you too sir yes sir अब और क्या क्या अचिनों की मुझे से तुम अरे पूरा का पूरा नंगा तो कर दिया है नहीं तब है कैसी चल रही है तुमारी नौक लिए सब ठीक है ना क्या हुआ बोलती बन क्यों हो गई कोट में देखा था मैंने तुम्हें अपने कंदे को छोते हुए याद है ना कि ये चोट कैसे लगी है ये तो कुछ भी नहीं है कर दो तुम बस देखते जा मैं तुमारी जिंदगी में तुम्हे और कितने चोटे देती हूँ इतनी करवाहर थी इस रिष्टे में ऐसा लग रहा था कि दोनों एक दुसरी को चोट पहुचाने की कोशिश कर रहे हैं एक तरफ करण अरुना को छोड़ने पे तुला हुआ था और दूसरी तरफ अरुना करण से तंग आकर शादी तूटने के गुस्टे में उसे ठेस पहुचाने की पूरी कोशिश कर रहे थी क्या करण सच में इतना बुरा था या फिर वो अरुना के बारे मैंसा कुछ जानता था जो वो दुनिया से चुपा रहा था आखिर क्यूं आखिर क्यूं वो इस रिश्टे से दूर भागना चाह रहा था अगर्वाल अगर आपको तरलाग चाहिए तो इसके लिए ठोस वजय ठोस कारण कोट को बताने पड़ेंगे नहीं तो मैं आपको तरलाग नहीं दे सेथा बताएए कोई कारण है आपके पास बोलिये मिश्टर अगर्वाल बोलिये प्लीज इसए नहीं मैं इस कंपणी में इंडर्ण graveyard कर रहा था है उक जब मेरे मुलाकात अच्छे से घुड और अच्छे से जानते थे जानते क्या थे बहुत अच्छे दोस कि इसवजिए से में खुद के वह आरोना से बात नहीं करताया, मेरी हम्मत थी नहीं कुई पर हicating से हमेरे साथ फ्रेंड़ी रही बाहत फ्रेंड़ी जो घुद आकर मुझसे बात करती आँज एक पिर दीरे में उसके साथ बात करने लगा हम इस मुलागाते बड़ी जान पैशान बड़ी हम लोग कॉफी पे डिनर पे साख जाने नगी जब सच कहता हूं ज़े तभी हिसास हो गया था कि हम दोनों बहुत अलग-अलग किसम के इंसान कहां यह इतने अमीर घर की लड़की और काम है छोड़े शेर का लड़का मुझे वह बहुत गरम दिमाग वाली लगी चोड़ी बात पर गुसा करना चीजों को तोड़ना गाली गालोच करना सब के सामने महरा पीटी करना मैंने बहुत सोचा ज़ता था बहुत सोचा अब मरेनसी मैं कुछाबर इसकत प्र ? क्या हJ eccentric है वारुन है ? लू क्यों करना आट दो क्यों जब आरा हुता? करना? अम प्रेयntenा है ? यह कैसे हो सकता है? मेरा मतलब है, हम कुछ करते हैं, सोचते हैं इस पर, सब ठीक हो जाएगा क्या सोचेंगे, Karan? I'm pregnant! तुम समझते हो? अगर पापा को पता चला तुम पता भी हो क्या करेंगे? चाहती से पहले? I don't know what to do क्या? तुम अभी सोच रहे हैं? Karan, चल नहीं सोचो हमें, हमें कुछ करना चाहिए मैं बस इतना सोच रहा था कि अगर यही है करास्ता है तो ठीक है फिर हम लोग शादी कर लेते हैं फिर तो तुम्हारे पापा कुछनी कहेंगे, ना? पिर हमारी शादी हुई मैं सामी हुआ चीजे उल्टी, उल्टी उलश्ती गई इनके पिदाजी, अभिनाज जी की कृपा से मेरे पास एक बहुत अच्छी नौकरी थी एक रहने के लिए अलिशान घर दिया था और साथ में, साथ में उनकी बेटी Haruna Haruna Haruna, Haruna, क्या कर यह तुम भाग अगे हो मीचे उत्रो अच्छी हालत में हो आपर waking इस मने मुझे पहले क्म नहीं बताया इसमें बताने वाली क्या वात है कि तएसाथ प्रेगन्शी टेस्स नाइगेटिव निकली तो निकली तो निकली अगा दिंगा दिलिक हिः जूट गडा मेरे साथ तुम कभी प्रेगनंट थी नहीं प्लीज आ करन्क ये ड्रामे बाजी बनकर भूब जट साब जट साब मैंने अपने हाथों से अपना जीवन नर्ग बना लिया था तो मुझसे तॉन निकलने का कुई रास्ता ना सब्सक्राइब यार मैं उसके साथ क्यो असी मजाग करूगा यू अरुना रीचे रखो कतांगा कुपटी आगी यूम है यूपना अरुना का बैट हो पीछली आठी मैंने अशी आथा एंट भिश्ट ऑ करन्स किया यूम मैंने तुमसे तुमसे कहा थाना के मुझे बाहर खाना खाना है मैं रोज रोज ये घर में खाना काके पग गई हूँ डालेंग तो तीन दिन से भाहर ही खाना का रहे ना तो में काम करो, तुमार आम से बेटेव सारी महनत में अगर रहा हूँ तुमार ली एक ताउ फिर्स-क्लास खाना बनाता हो तुम इल मिल कर खाएंगे प्लीज, यह सब बख्वास बाते ना बंद करो तूम मैं अच्छी तरह से जानती हूँ तुम यह सब क्यो कर रहे हैं I know you are these stupid excuses पैसे बचाने है ना तुम्हें तू जाओ ना मेरे पापा से मांग लो देह देंगी वो तुम्हें जैसे उनोंने तुम्हें यह नौकरी दी फिर शुरू हो तुम्हारा? यार इतनी मैनस से तुम्हान ले में खाना पका रहा हूँ उसकी कोई अप्रिशेशन नहीं है, कोई कदर नहीं है उपर से अताने कस रही हो बर्लेको तब पैसा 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 अपनी आवकात मेरा गरो तुम आवकात? तुम सिखाओगे मुझे आवकात? तुम आवड़ अवड़ जायो अवड़ जायो ठावड़ जावड़ दें के लिए हाँ हाँ? मेरे परिदाशकी भी हद होती है ना चथा? हाद होती है ने मेरे परदाश की, मुझसे नहीं परदाश हो और इसी लिए मैंने डिवोर्च के लिए अपलाई किया तो इसका मतलब इस पूरी कहानी की विलेन तो मैं ही हूँ क्यों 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 करन सिर्फ इसी लिए क्यों कि मैंने अपनी प्रेग्नेंसी के बारे में तुम्हें गलत बताया अची तरह सजानते थे पर किती डरी होई थी किती घंबराई होई थी उस दिद और इसमें मेरी क्या गलती है अगर प्रेग्नेंसी के रिपोट्स गलत निकले तो यही करन बस अब और नहीं मैं भी बहुत बर्दाश कर चुकी हूँ और आज मैं सब के सामने बताऊंगी कि इसमें मेरे साथ क्या किया है शने आठी एफ ज clapping का अधितिय। विसंग कर से अधिय। यह गिए यह जिभित भी हिए Idhips मेरे साथ क्या गिया एंगा सटप्र्वी लगठी कि भष्चासाप अगाना अगो। यह बोलिये तो अटाथ यही में जूर बोलिये है विश्व जोटे तो अगIST चोंटे और यह जत्चाब आप मेरा यकीन कीजिए जत्चाब जिए पर ये लाइके जूट पूरिया बस अरूना, बस जत्चाब और ओर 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 ज़रा अरॉनर ये सब बेखने के बाद कुछ कहना सुनना बाकी नहीं रह गया जत्चाब मैं आपको पता रहू हूं मैंने कुछ नहीं किया जाता है और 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 कोड की कारवाई आज के लिए स्टगित की जाती है चलो आरोना तुम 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 जाता है तुम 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 से कुछ बात करना है मैं धातु बातु फालतु फालतु पालतु फाथ मेंकर्णा हूँ यह वालटू बातु नहीं करना हूँ फालतु बात तुमने की, मैं जूट बोला तुमने माँ का्टिवर्णधे मेरी रेपट्टेशन की सारी टच्चह ओडा दी आज मेरे पास, तुम मेरे पास नौकरी नहीं है, पैसे नहीं है, एक कोड़ी तक नहीं है तुम ने मुझ से मेरा सब कुछ छीह लिया और फार्दू बाते पहेकर रहा हूँ तुम प्लीज जा नहीं ये ये सिगरेट की तुम आर साथ पॉन ला ये कोई साधारन रिष्टा नहीं था, अरुना और करन एक दूसरे के लिए बिलकुल नहीं बने थे करन भी सब कुछ समझ चुका था, लेकिन अरुना की जिद और उसकी चलाकी की वज़े से वो अब बूरी तरह भास चुका था अरुना का ये गुस्सा, उसका ये रूप, शायद ही किसी और ने देखा होगा पर बिना सच्चाई जाने, लोग करन पे उमलियां उठाने लगे थे सिर्फ इसलिए क्योंकि वो एक आदमी है अक्सर हम ये मान लेते हैं कि आदमी ही बुरा होता है पर सच्चाई तो ये है कि आरुना जैसी चलाक औरतें करन जैसे मासुम इंसान की जिंदगी बरबाद कर सकती है जद से लेकर वकील तक सबको यही लग रहा था कि करन ही गुनेगार है पर किसी ने ये जानने की कोशिश नहीं की कि करन इस रिष्टे से दूर क्यू भागना जा रहा था अब ऐसे वक्त में करन अपने आपको बेगुना कैसे साबित कर सकता मेरी क्लाइंट अरुना अपने पती करन अगरवाल को डिबोस्ट देने के लिए तयार है क्योंकि इनके बरदाश की हद हो चुकी है इन्होंने अपनी शादी को संभालने की बहुत कोशिश की लेकिन मिस्टर करन की बेवफाई है इनकी धोके बाजी और अत्याचार से अब इन्हें छुटकारा चाहिए क्योंकि जिस इंसान से इन्होंने प्यार किया वो पेवफा है हकीकत तो ये है कि मिस्टर करन अगरवाल और उनकी सेक्रेटरी के नाजाय संबनी से करन अगरवाल और रेनुका का काफी समय से अफैर चल रहा है यह रात तक ऑफिस में रहना रात रात भर फोन पर बात करना और मेरी क्लाइंट अरुना के पीट पीछे पता नहीं क्या क्या हो रहा था तुम इतना गिर सकती है जबकि तुम खुद यह अगर यह आरोप बे बुनियाद है तो मैं चाहूंगा कि कोट में रेनुका को बलाए जाए और उनकी गवाही ली जाए सच सामने आ जाएगा पर्मिशन ग्रांटेक्ट मिस रेनुका हाजिर हो मिश्रेनुका यह बताईए कि आपके और मिश्टर करन के क्या संबन है जी सर वो करन के ऑफिस मेरी सीनियर थे और मैं उनके अंडर हज़त जूनियर अकाउंटम काम करती थी और कुछ महिनों से कुछ महिनों से हमारा अप्र चल जाए होश में हो तुम तुम क्या बढ़ रहे हो जट सब यह क्या मिस्टर करन ने आपसे इस बात को राज रखने के लिए काहा था जी तुम पागलों की तरह बढ़ बढ़ा रही हो अरे अप्रिकेशन से लेके सब मैंने सिखाया तुम्हें हम कोर्ट में आपके दुख भरी दास्तान सुनने के लिए नहीं आये हैं जहां तक इस केस का सवाल है अब कुछ कहने सुनने के लिए बाकी नहीं रह गया है तो मैं चाहूंगा कि आप जल से जल इस केस का फैसला सुनाए और इस बात का ध्यान जरूर रखें कि किन परिस्तितियों से मेरी क्लाइंट अरुना को गुजरना पड़ा है और मेरी क्लाइंट की ओर से मैं उचित मुआवजे की मांग करता हूँ अरुना जी के पास में तो इतना पैसा खानानी जायदा और करन के पास तो धंकी नौकरी तक नहीं है वो कहां से लाएगा इतना पैसा यह सरा सर नाइंसा भी है और अनर आपके क्लाइंट करन के साथ मेरी क्लाइंट घर छोड़ कर आई थी इस शहर में अकेली रही इसके बदले में उन्हें क्या मिला धोका शरीर पर निशान क्या यह न्याय है यह अधालत मिस्टर करन और मिस्टर अरुना को अपनी शादी के रस्मों से मुक्ष करते हुए उन्हें तालाग परदान करती है और मिस्टर करन को यह आदेश देती है कि वो हर महीने मिस्टर अरुना को 20,000 रुपए की रकम निर्वाब अप्ते के तौर पर देते रहें सर मैंने आज तक जो भी सीखा सब आपने सिखाया और ये कपने अभिनाश्ची की इशारों पर चलती है मैंने पास और कोई रास्ता नहीं था अपर से मेरे पापा भी हॉस्पिट्राइस आप समझ सकते हैं कि ये नोकरी मिरे लिए कितीं इंपॉर्टन है मुण भाया था बेसेजर कहाँ से लेखाम, बेसेजर चाहिए जरौद नहीं कोलती है क्रिष्छ и थे रिखेज plugins ये रिविका क्रिप। के लिख़ теह कुल, कुल, कुल कुल, कुल, कुल... direk, व 1965, 111, 153, 1767, या helfen ă הérique? को अरकिस तुझेखिए खॉच नियार एकुच नियाकू है यँ अ्यर्टने तुझे कहा था, कि अपने भीवी को खो पर पैसे है, तूए तूँने भीवी को वक्त से लत पहर पहुंच हाए घ्राए वायच कई आ हिख़ो कि अजया और अच्छा 5-4 तुज जैसे कमीनों को मै एचितरा जानता समझ ना तुझे जिस को forme allah मैं भी नहीं तेखता हूं कौन सां औरूपीनfrage का उसी रहा है अधर ने तो निए तो अधार निए नगा दिजिए अधाने वाला काम इसाधी से पहले करते ना तो बहुत जादा मेरबानी होती आपकी लटका दो अधर अपने तो कभी का छोड़ दिया था एक बहन है वो भी बात नहीं करती उज़े यही लगता है कि मैं, मैं ही मुझरिम हूह मार दो मुच्छे थी भी तुम्हेजियो नज़키 पुछ इसे भी द्रीस ने उपासीब दिखाने हूह आईए मड़ू बड़ाई अजीब है यह करनगरवाग वकील हायर करने के तो पैसे ने लेकिन कहता अगर पैसे भी होते तो यह वकील को हायर नहीं करता बड़ाई अजीब लगा मुझे यह सुमके तो फिर मैंने सुचा तो युना आपकी हल्प ली जाए क्योंकि आपके और्गनाइज़िशन ऐसे लोगों की हेल्प को बढ़े इस केस के बारे में कुछ और पता चला मैडम केस तो वैसे एकदम सीधा है उस इन करन अगरवाल उस बिल्डिंग के सीटी फूटेज में रात को आठ बजे उस बिल्डिंग में एंटर करते पाए गया और कोस्ट मोटम के रिपोर्ट के बुताविक ये मरेडर शाम को साढ़े साथ से साढ़े आठ के बीच में इस ब बगडे जाते है गुनेगार यही कहते है कि मैंने कुछ नहीं क्या में निर्दोशू मुझे चोड़गो लेकिन यह केस कुछ अजीब लग रहा है मुझे वगरा बगरा सब कुछ है मुझे कुछ समझ में नहीं या रा था फिर मैंने सचा क्योंना आपकी हेलप लीजा तो करन यारती जी जी लॉयर है और तुम से कुछ बात करना चाहिए मैंने तुम लोगों को पेर ही कहा था मुझे कोई लॉयर नहीं चाहिए मुझे कोई लॉयर नहीं चाहिए हम लॉयर यहां तुम्हारी ड्रामे बाजी देखने नहीं है वह उन्हारी कहानी सुनने आई रिलाक्स पताऊ जो क्या हुआ था अश्रात अश्रात मैं अरूना के घर गया था उसे यह केने के लिए कि यह जो 20,000 मेने देने मेरे लिए मुम्किन नहीं होगा अगर बेखाज है तुम जे उससे में पोलीस को फोन करना चाही था लेकिन मैं इतना जादा डर गया था मुझे कुछ समझे नहीं है कि क्या है करना चाही मैं वहाँ से भाग गया ये देखे ये और बाकी की फोटोग्राफ्स ये मैंने मैंने कहा ना अब से हमने ये फोटोग्राफ्स इतनी बार देखे लेकिन फुर्दी इस में कि वहले फोटोग्राफ्स लिखता और जी युरॉनर मेरे क्लाइंट करन अगरवाल ने अपनी पत्नी अरुना को नहीं मारा और इसी बात को साबित करने के लिए मैं कुछ सबूत पेश करने की इजाज़त चाहते है इजाज़त है प्योरॉनर इन फोटोग्राफ्स को भ्यान से देखे खास करके अरुना के हाथ में बंदी उस रिस्ट वच को जब कातिल ने अरुना को मारा तो वो नीचे गिर और गिरने की वज़ा से उसके हाथ पर बंदी वो रिस्ट वच तूप कर बंदी ठीक साथ पैतालिस को और CCTV फुटेज के हिसाब से उस वक्त मिस्टर करन अगरवाल उस बिल्डिंग के अंदर थे ही नहीं CCTV फुटेज के अनुसार मिस्टर करन अगरवाल उस बील्डिंग के अंदर एंटर होते हैं ठीक आट्वुजी अरुना के बरने के पंद्रा मिर्ट पाद यह क्या बक्वास है एक घड़ी क्या रुप गई हम कातिल को एक ही छोड़ दें अगर करन ने अरुना का खून नहीं किया तो आपी से जाल तो बता जीजी किस ने किया यह पता करना पूलिस का काम ही यूरॉनर में चाहूंगी कि ज सारे सबूतों और गवाहों को मद्दे निजर रखते हुए यह अदालत मिस्टर करन अगरवाल की बेल की अर्जी मंजूर करती है और उन्हें उन्हें पुराना घर वापस देने का हुपन देती है करन अगरवाल को आज कोट ने रिहा कर दिया क्या है क्या हमारे समाज की ओरतें जिए बेहर शर्मनात दिन है अपनी बीवी की हत्या करने के लिए कैद करन अगरवाल को आज कोट ने रिहा कर दिया क्या हमारे समाज की ओरतें ज्यादा दिन तक सुरक्षित रह पाएंगी करन साब तो घर पे ही है अज शाम को नीचे घूमने आय थे तेकिन कुन बच्चों ने उनके ऊपर थूप दिया बुरे अंकल गंदे अंकल थूनी अंकल कहके चिलाते हुए भाग गया है और तब से करन सार घर में ही बंद है लगे थे जब खेंगे बंद हम अच्छा एक करन साब रहते हैं मैं यही बालगों निए यही करन साब रहते हैं मैं मेरम संभल गे संभल गे मैं घूश भी मैं है भी मैं भी मेर थाओ अधालों कितनी ही डमने कैम करना अधालों सब्सक्राइडаствus करन! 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 शिट! करन! करन! पुटो! पुटो करन! अब्यारे? करन! रिलाक्स! अब बचाएं! कुछा एंपुछा एंपुछा? क्यो बचाएं! अ... मरने दिया हो ता! तुम्हारी मुषसे से भी थापित होता है कि तुम गुनेगार। ऐसे भी आरफ्यार। एसे मरना चाते हो दो गुटो डूगार। जिस किसी निभी अरुना को मारा है, तुम्हारी इस हालत का वो ही जिमेदार, तुम बदला नहीं लेना चाते है उससे, नहीं पता करना चाते कि कौन है वो शक्स, हाँ? यह अर्ती जी, नहीं कोई फायदा नहीं है, अखर वो CCTV में क्यों नहीं दिखा आप ही मुशे पता है, वो घर तक पहुचा कैसे अर्ती जी? करन, वो बालकोनी का दर्वास है, जब मैं वह गई थी तो वो बन नहीं थी, बुला था, लौक क्यों नहीं क्या दिना है? वो कुछ दिनों पहले दर्वाजे का लोग खराब हो गया था, यह सटी करवाना चाहता था, आपके, आपके, अपके मतलब है, अपलकोनी के दर्वाजे का दर्वास ही? क्या परफेक्ट पानिक? उस जगह पे ना तो कोई गाड होता है, और ना ही C.C.D. क्योंकि उसे कैसे बता की, आलकोनी के दर्वाजे का लोग तूटा हुआ है? क्योंकि वो कोई ऐसा है, जो तुम्हारे घर से काफी अच्छे से वाकिफ है, जो पिछले एक डेट महिने से तुम्हारे घर में आता जाता रहे है. कौन हो सकता है? हलो, अब्रो के अच्छे अच्छे, आप अरुना के बार में कुछ बदा सकते हैं? अरुना से मेरी काफी बाते होती थी, लेकिन सिर्फ केस रिलेटेटिए, इसकी शादी शुदा जिंदगी के अलावा, मैं कुछ नहीं जानता है. Okay. Mrs. Dinsha. अरुना मेरे सामने लाली बीडिंग के फ्लैट में रहती थी, और मैंने कहीं पार उसे अपने बाल करनी में से अपने पती के साथ लड़ते हुए देखा था. What service? आप अरुना अरुना गर्वाल के बार में कुछ बता सकते हैं? वह तो पिछले दो मेने सामारे रहते हैं रहते हैं. रहते हैं. आप अब अब बता सकते हैं कि वह कहां कहां ट्राइबल करती थी? यह तो मैं बता नहीं सकती. पर हाँ, उनका जो ट्राइवर गोविन श्याद वह आपको बता सकता है. ठीक है, क्या यह गोविन का नमपर मिल सकता है? जी जरूर. थांक्यू. बताएए? वह अक्सर देर नात में ट्राइबलिंग क्या करती थी. देर यह? जी मैडम, कभी सोटे से पीक आफ, कभी सोटे से ड्राफ, बस कभी तो रात रात भर होटल में रहती थी. एक बात बताओ, तुमने कभी उनके साथ किसी को आते-जाते वे देखा? जी मैडम, मैंने तो ऐसा कोई देखा नहीं है. दिमाग में जोड़ डानो, शाह देखो. मैडम, मुझे पक्का है आदा मैंने ऐसा किसी को आते-जाते वे देख और नहीं देखा? ये देखो, करन. तुम्हारी बिल्डिंग की CCTV फुटेज में ये क्या मिले है? I can't believe this. इसको तो मैं… नहीं करन. छोड़ूँगा नहीं से मैं. इसे पिलकुल नहीं छोड़ूँगा. देखो, करन. हम ये काम अकेले नहीं कर सकते हैं. हमें किसी की मदद की जरूरत होगी है. शेंकर हमें आपकी मदद की जरूरत है. और ये? अशली अरुना की बिल्डिंग के अपोजट में एक बिल्डिंग है. जहां एक ओल लेड़ी रहती है, जिसका नाव है Mrs. Dinsha. और काफी टाइम से वह अकेली रहती है, किसी को बालकनी से गुस्ते हुए देखा और बालकनी से बाहर जाते हुए भी लेखा. पर एक प्रॉब्लम है. अच्छी उनके आइसाइट थोड़ी बीग. तेकिन फिर भी उनका कहना है कि अगर वो आद्मी उनके सामने आ गया तो उसे फट से पैजान लेगी. And I think, हम कहुंच सकते हैं. यह तो बहुत अच्छी बात है. पताएए मैं कि क्या मादब कर सकता है. Actually, हम एक ग्यादरिंग रखे हैं. अबना के लेग सहरमीन. वहाँ हम अबना के जतने भी फ्रेंद्स हैं, या उसके कॉलिश के फ्रेंद्स, या पुलिग्स, या उसके जो भी रिषित आखें, या जिनसे भी वो पिछले एक डेग महने से मुल्ती आई हैं, हम सब को बलाएंगे. वहाँ, हम मिस्स दिंशाओ को भी बलाएंगे. और अगर वो कल्पेट वहाँ होगा, तो मिस्स दिंशाओ से फैचान नहीं? शंकर, अगर आप वो गेस्लिस बनाने में हमारी थोड़ी मादब कर देते तो? यह अरुना सर्फ मेरी क्लाइंट ही में, एक अच्छी दोस्त भी थी. मैं तयानू. Thank you. Thank you so much. करते तूची वाँ, क्या है। इंसे पालती टूवाँ करतै rash की मेंने थे त securities precisely! चाड़ो आँ छोड़ा मुझे लगा घरला तू पैचान गई तो बहुत गड़बर हो जाएगी मेरे लिए तुझे तो मरना ही होगा छोड़ा मुझे पुरसी किलश्ण ने सुमें नहीं देखा हम लोगों ने देखा था सिसीटी के पोटेश पे एक महीने से अरुना के घर आते जाते हुए प्रिकली आए तो तुझे परना पड़ेगा ठोड़ा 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 अँआ आप चल देखाए अँआ अँआ पता मता क्या हुआ जब अरुना मेरे पास आई थी अँआ सब बहुत दुकी थी उसे किजी सार ही ज़र्वत थी मैं उस्ता के इतना कारती दीरी दीरे मुझे उससे हमदर्भी उने लगे लिए इस बात आगे बड़ी अँआ मुम छुप छुप के होटल में मिलने लगे जब तक कुछ सच सच बता देगी तुझे उसका खुं कर गे खुं कर गे उसका क्यारे आगे बता क्या हो मैंने पहुत संजाने भी पोचेश लेकिन वो मुझे दंकिया देने लग गई मेरे घर तक आगई मैं समझ गया कि ये वारत पागल है कि शौह शौह शंकर तुम तुम हीए क्या कह रहे हो कि तुम क्या हा रहे हो तुम पागल हो गया हो कि तुम चलकार लोगाए और ये इल्जाम जब उस करन के सर पर आया है तेरी तो चांदी हो गगई तेरी तो चांदी हो गगई तुरी है औरे मोटी चारची ठोकाई चान नावावर इस केस को क्लोज करते वोए मुझे बहुत ही खुशी हो रही है कि मिस्टर करन अगरवाल की बेगुना ही साबिक है और इस केस के असली गुनेगार एड़ोकेट शंकर जोशी इस वक्त हमारे हिरा सब्सक्राइब थैंक यू प्रस्टाफू एड़ोकेट शंकर को अरुना की हत्या के लिए IPC सेक्शन 302 के तहट उमर कैद की सजा सुनाई गई पर उन गुनाओं का क्या जो लोगोंने करन पे किये उसकी सचाई जाने बिना हमें ऐसी अववाओं से उठना होगा क्योंकि हम जिस पे इलजाम लगा रहे हैं हमें क्या पता उस मासुम पे क्या बीत रही हैं इसी के साथ मैं गुर्मे चौधरी आप सबसे विदा लेता हूँ देखते रहिए सावधान इंडिया जहां हम आप सब के सामें लेकर आते हैं अपराद की सच्ची घटनाएं